जय हिंद। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने परिवार teacher allahabadi यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी प्यारे मित्रों, आप सभी प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी प्यारे दोस्तों का बहुत बहुत एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग दोस्तों पढ़ेंगे अक्टूबर माह में पड़ने वाले महत्वपूर्ण दिवस के बारे में। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, International day for older person, जिसको और क्या कहा जाता है, अंतर्राष्ट्रीय बुजुर्ग दिवस, इंटरनेशनल एल्डर्स डे या वर्ल्ड एल्डर्स डे। तो दोस्तों इसको समझते हैं पहले। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस हम सबको पता है दोस्तों, हमारे भारतीय समाज में, हमारे घर में जो हमारे वृद्ध रहते हैं, हमारे बुजुर्ग रहते हैं, जिसे कह सकते हैं हमारे दादा दादी रहते हैं, उनकी हमें देखभाल करनी चाहिए पहली चीज़, और उनका सम्मान भी करना चाहिए। कई बार ऐसा होता है मित्रों कि हम उनकी कई बातों से एग्री नहीं करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उनका सम्मान ना करें या उनकी बातों की अवहेलना करें। हमें आपस में अच्छे से बैठ करके बातें करनी चाहिए। आप अपने विचार रखिए, वो अपने विचार रखिए, ठीक है, क्योंकि उनके लाइफ का एक्सपीरियंस जो है आपसे कहीं ज़्यादा है। तो दोस्तों इसीलिए प्रत्येक वर्ष एक अक्टूबर को, ठीक है, एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस मनाया जाता है, ताकि हम अपने वृद्धों को, अपने बुजुर्गों को भूल ना पाए, उनका हमेशा ख्याल रखें और उनका सम्मान करें। I hope आप लोग अपने बुजुर्गों का, अपने दादा दादी का, अपने माता पिता का अच्छे से ख्याल रखते होंगे, सम्मान करते होंगे। तो चलिए इसी सम्मान के साथ हम लोग भी आगे बढ़ जाते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस कब मनाया जाता है? एक अक्टूबर को। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला है गांधी जयंती। आप सभी इससे अवगत होंगे। गांधी जयंती प्रत्येक वर्ष दो अक्टूबर को मनाया जाता है। लेकिन दोस्तों आप सभी को पता होगा कि जो गांधी जी थे अहिंसावादी थे, ठीक है, अहिंसावादी विचारधारा वो रखते थे। इसीलिए गांधी जयंती और अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे कब मनाया जाता है? दो अक्टूबर को। दोस्तों इसी के साथ एक चीज़ और जान लेते हैं, लाल बहादुर शास्त्री जयंती। लाल बहादुर शास्त्री जी का भी जन्मदिन कब पड़ता है? दो अक्टूबर को। तो आप समझ गए होंगे कि दो अक्टूबर के दो अक्टूबर को अपने भारत देश के दो महापुरुषों की जयंती पड़ती है। पहला महात्मा गांधी जी की, जिसे हम लोग प्यार से बापू जी कहते हैं, राष्ट्रपिता कहते हैं, और दूसरे लाल बहादुर शास्त्री जी। और तीसरा जानते ही हैं, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? दो अक्टूबर को। चलिए दोस्तों आगे बढ़ जाते हैं। अगला है विश्व प्रकृति दिवस, ठीक है, विश्व प्रकृति दिवस, वर्ल्ड नेचर डे, ये कब मनाया जाता है? थ्री अक्टूबर को, ठीक है। हम सभी को प्रकृति से प्रेम करना चाहिए, क्योंकि अगर ये प्यारा सा प्रकृति ही नहीं रहेगा तो हम लोग भी इस धरती पर नहीं रह पाएंगे दोस्तों।
और दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे लिखा मेंशन किया गया है विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस। देखिए एक शब्द का अंतर है, यहाँ पे विश्व प्रकृति दिवस है, यहाँ पर विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस, तो यहाँ पे संरक्षण ऐड किया गया किया गया है। तो इसको देख लेते हैं। वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे ये कब मनाया जाता है? अट्ठाईस जुलाई को, ठीक है। विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस जुलाई को, ठीक है। अगर आपसे पूछे विश्व प्रकृति दिवस कब मनाया जाता है, वर्ल्ड नेचर डे कब मनाया जाता है, तो थ्री अक्टूबर को। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों विश्व पशु दिवस, ठीक है, वर्ल्ड एनिमल्स डे ये कब मनाया जाता है? फोर अक्टूबर को, ठीक है। चार अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष विश्व पशु दिवस मनाया जाता है। विश्व पशु दिवस को विश्व सॉरी पशु प्रेमी दिवस भी कहते हैं, ठीक है। विश्व पशु दिवस को पशु प्रेमी दिवस भी कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों सिंपल सी बात है कि हमको सभी का सम्मान करना है, चाहे जानवर हो चाहे जो भी हो, ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं कि वो हमें नुकसान हमेशा पहुंचाते हैं, ठीक है। कई बार हम लोग अनायास ही मतलब कि डंडे से कई बार होता नहीं कि कुत्तों को मारने लगते हैं या पीटने लगते हैं, तो जो कि गलत है। किसी को अनायास मारना पीटना ये चीज़ें गलत है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए लोगों को जागरूक करने के लिए विश्व पशु दिवस प्रत्येक फोर अक्टूबर को मनाया जाता है और इसे पशु प्रेमी दिवस भी कहते हैं। और और भी दिवस होते हैं, जैसे प्रेमी दिवस से आए आप लोग को याद ही आ रहा होगा ना, वैलेंटाइन डे मनाते हैं कुछ लोग, ठीक है। चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं। विश्व शिक्षक दिवस, शिक्षक जो आपको पढ़ाता है, सिखाता है, अपने जीवन के अनुभवों को बांटता है, तो उसको भी जानते हैं। विश्व शिक्षक दिवस वर्ल्ड टीचर्स डे फाइव अक्टूबर को, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना है कि यहाँ पर विश्व शिक्षक दिवस पूछा है, ना कि शिक्षक दिवस पूछा है। तो विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? पाँच अक्टूबर को। लेकिन अगर आपसे यहीं पर पूछ ले कि शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, तो दोस्तों शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? फाइव सितंबर को, ठीक है। पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। यहाँ पे मेंशन भी किया गया, इसको अच्छे से देख लेते हैं और समझ लेते हैं, ठीक है। तो शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? पाँच सितंबर को। लेकिन अगर आपसे पूछे विश्व शिक्षक दिवस तो पाँच अक्टूबर को। तो इसको समझते हैं। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन की याद में शिक्षक दिवस मनाया जाता है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति, ठीक है, first vice president of India and second president of India और द्वितीय राष्ट्रपति बने, ठीक है दोस्तों। तो जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी थे, भारत के प्रथम प्राइम सॉरी प्रथम प्रेसिडेंट, ठीक है, फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट सॉरी उपराष्ट्रपति और सेकंड प्रेसिडेंट बने। और इन इनको दोस्तों इनके कार्यों को देखते हुए भारत सरकार द्वारा इनको नाइनटीन फिफ्टी फोर में भारत रत्न द्वारा सम्मानित भी किया गया था। नाइनटीन फिफ्टी फोर में भारत सरकार द्वारा भारत के सर्वोच्च सम्मान सम्मान भारत रत्न द्वारा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को सम्मानित किया गया था। चलिए आगे भी बढ़ जाते हैं। It's very important question दोस्तों, भारतीय वायुसेना दिवस कई एग्जामों में पूछा गया है। भारतीय वायुसेना दिवस इंडियन एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? एट अक्टूबर को। दोस्तों हम लोग यहाँ पर सिर्फ अक्टूबर माह में पड़ने वाले pramukh diwas की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आठ अक्टूबर अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस इंडियन एयरफोर्स डे मनाया जाता है। और वर्तमान में विवेक राम चौधरी, ठीक है, we are Chaudhary जी भारत के एयर चीफ मार्शल हैं, ठीक है। अभी चेंज हुए हैं इन्होंने आ, हाँ तीस सितंबर को अपना कार्यभार संभाला है। कौन? बी आर चौधरी जी ने, जो कि भारत के नए एयर चीफ मार्शल हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ जाते हैं। सेवन, ये बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है, ठीक है। विश्व डाक दिवस, डाकिया डाक लाया, ठीक है। वर्ल्ड पोस्ट डे कब पड़ता है? नाइन अक्टूबर को। नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। अब अभी तो आप मतलब कह सकते हो कि इस ज़माने में चिट्ठियाँ आना बहुत कम हो गई हैं, अभी तो पार्सल्स वगैरह आने लगे हैं, बट पुराने ज़माने में चिट्ठियों का बहुत दौर दौर था, ठीक है। आपके घर वाले मतलब कह सकते हो मम्मी पापा भी लिखते रहे होंगे एक दूसरे को <laughs> चिट्ठियाँ, ठीक है। और आपने गाने भी सुने होंगे, जा कबूतर जा चिट्ठी लेके आ, ऐसा कुछ करके कबूतर के पैर में चिट्ठी बांध दी जाती थी, ठीक है। तो एक राज्य से दूसरे राज्य, एक शहर से दूसरे शहर में भी चिट्ठियाँ जाया करती थी। बाद में फिर डाकियों का दौर आया, फिर डाकिया चिट्ठी लेके जाने लगा। अभी तो मोबाइल फ़ोन वगैरह आ गया है, ठीक है दोस्तों। एक भारत अपने ही उर्दू के बहुत अजीज़ मशहूर शायर हुए हैं निदा फाजली जी, ठीक ठीक है। तो उन्होंने एक शायरी लिखी थी डाक पर ही, मैं आपको सुनाता हूँ, मुझको एक्चुअली याद आ रहा है। बहुत ही मेरे फेवरेट कह सकते हो गीतकार हैं और वो शायर भी हैं, तो मैं आपको सुनाता हूँ। उनकी एक, उनका एक शेर है, सीधा साधा डाकिया, सीधा साधा डाकिया जादू करे महान, ठीक है। सीधा साधा डाकिया जादू करे महान, एक ही थैले में भरे आंसू और मुस्कान, ठीक है। क्योंकि दोस्तों चिट्ठियाँ जब आती थी कई बार उसमें खुशियों भरा संदेश होता था, कई बार किसी का कह सकते हो कई बार दुख भरा संदेश भी होता था, ठीक है। तो निदा फाजली जी बहुत ही अपने देश के बहुत ही बड़े गीतकार हुए हैं, ठीक है। उनका एक सॉन्ग भी हमको याद आ रहा है, आप सुना ही देते हैं आपको। चलिए ठीक है, मैं सुनाता हूँ आपको।
<clears throat> मेरी आँखों ने चुना है तुझको दुनिया देख कर, मेरी आँखों ने चुना है तुझको दुनिया देख कर, किसका चेहरा किसका चेहरा मैं जब देखूं तेरा चेहरा देख कर, मेरी आँखों ने चुना है तुझको दुनिया देख कर। तो ये निदा फाजली जी का सॉन्ग था जिन्होंने उसको लिखा था। हालांकि मुझे मैं कोई सिंगर उंगर नहीं हूँ, बट ऐसे ही मैंने गा दिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, अगला है इम्पोर्टेंट पॉइंट दोस्तों, विश्व छात्र दिवस। विश्व छात्र दिवस कब मनाया जाता है? अभी हाल ही में बीता है, विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है फिफ्टीन अक्टूबर को, वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे। ठीक है, और किसकी याद में मनाया जाता है? आपको पता होगा, doctor A P J Abdul Kalam की याद में मनाया जाता है, उनके जन्मदिन के उपलक्ष्य में। तो इसको समझ लेते हैं। Doctor A P J Abdul Kalam के जन्मदिन के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष पंद्रह अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। Doctor A P J Abdul Kalam Bharat के ग्यारहवें राष्ट्रपति बने। ठीक है, doctor A P J Abdul Kalam Bharat के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। कब से कब थे? दो हज़ार दो से दो हज़ार सात तक। और इन्हें missile man of the India भी कहा जाता है, आपको पता ही होगा। ठीक है, doctor A P J Abdul Kalam को भारत सरकार द्वारा नाइनटीन नाइन्टी सेवन में देश के सर्वोच्च सम्मान पुरस्कार भारत रत्न द्वारा सम्मानित किया गया। ठीक है, इनको भी भारत देश के सर्वोच्च सम्मान पुरस्कार भारत रत्न द्वारा नाइनटीन नाइन्टी सेवन में सम्मानित किया गया था। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र दिवस, यूनाइटेड नेशन डे, ये कब मनाया जाता है? चौबीस अक्टूबर को। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चौबीस अक्टूबर को यूनाइटेड नेशंस डे मनाया जाता है दोस्तों। और United Nations Organisation U N O का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क सिटी, अमेरिका। ठीक है, न्यूयॉर्क सिटी यू एस ए में पड़ता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। राष्ट्रीय एकता दिवस, नेशनल यूनिटी डे। और दोस्तों इसमें साथ में और क्या है? इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि, death anniversary of Indira Gandhi. तो एक ही दिन दो दोनों चीज़ पड़ता है, राष्ट्रीय एकता दिवस भी और इंदिरा गांधी जी की पुण्यतिथि कब पड़ता है? थर्टी वन अक्टूबर को। ठीक है, थर्टी वन अक्टूबर को। थोड़ा सा दोस्तों हम लोग राष्ट्रीय एकता दिवस के बारे में जान लेते हैं। राष्ट्रीय एकता दिवस प्रत्येक वर्ष एक थर्टी वन अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन के उपलक्ष्य के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, प्रत्येक वर्ष इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि इकतीस अक्टूबर को ही सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन पड़ता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने five six five sixty five पाँच सौ पैंसठ रियासतों को एकीकृत करके देश को एक सूत्र में बांधा। मतलब दोस्तों एक्चुअली जब हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था तो तो अलग अलग पार्ट में अपना इंडिया बटा हुआ था। आज़ादी के बाद भी अलग अलग पार्टों में बटा हुआ था। तो फिर जो सर, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे, इन्होंने सभी को एकीकृत किया, सभी को मिलाकर एक समूचे राष्ट्र का निर्माण करने की योजना बनाई। इसीलिए इनके जन्मदिन दिवस के रूप में ही राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, जो कि इकतीस अक्टूबर को पड़ता है। और सरदार वल्लभ भाई को लोगों लोग क्या कहते हैं, लौह पुरुष। इनके बचपन की कहानी आप सबको पता ही होगी, ठीक है। इनकी आँख के पास फोड़ा निकल आया था तो इन्होंने आयरन के रॉड से यहाँ पे पिंच कर दिया था, ठीक है। तभी से इनका नाम लौह पुरुष भी पड़ गया, ठीक है। और दृढ़वादी इच्छा के थे, दृढ़ शक्ति बहुत इनकी थी, जो कह सकते हो जो ठान लेते थे वो कर ही देते थे। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। आप सभी का सेशन से जुड़ने के लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। यूं ही खुश रहें, मुस्कुराते रहें, कर्म करते रहें, कर्म पथ पर आगे बढ़ते रहें। Thank you so much, take care, bye bye.